नमस्ते भारत आप सभी लोगों के बीच में एक बार फिट से मैं उपस्तित हो गई हूँ तो निवेदन सबसे पहले मेरा वही कि प्लीज आप सब लोग इस वीडियो को लाइक कीजेगा अंत तक देखेगा शेयर कीजेगा और साथ के साथ मेरे यानि आपके अपने चैनल ममत देवल चुनाव नहीं निपटे निपट गई वो तीन पुलिटिकल पार्टी जिन्हों ने जातपात की आधार पर एक जूटा फेक नैरेटिव बुन करके फिर से एक बार महराश्ट्र की जनता को धुका देने का उनको लूटने का उनके साथ चल करने का प्लैन बना लिया था लेकिन इस बार उनके छलावे में नहीं आया महराश्ट्र ऐसे मुठी की तरह एक हो गया पूरफ से पश्चिम उत्तर से दक्षिन तलक और साफ कर दिया कि भई इस बार हम डिवाइड एन रूल वालों के साथ नहीं जाएंगे जो हमें बाटने की कोशिश कर रहे हैं उ लेंड स्लाइड मैंडेट दे दिया इस बार ऐसा मैंडेट दिया जो 1962 के बाद हमने अब देखा है किसी भी प्रीपोल अलाइंस को इतना बड़ा मैंडेट 1962 के पश्चात अब देखने को मिला है तो इसके लिए मैं एक बार फिर से महराष्ट की जनता को प्रणाम भीज रही हूँ उन्होंने जो पूरा नेरेटिव सेट कर लिया है आने वाले कई चुनाओं के लिए पूरे देश के अंदर वो सब विपक्ष बहुत अच्छी तरीके से समझ रहा है और इसलिए इनके हाथों से तोते उड़े होए दो नारे जिन्होंने एक कर दिया सबको वो जोड़ने वाले नारे है यह जो विपक्ष कह रहा है न तोड़ने वाले तोड़ने वाले नहीं है तोड़ने वाले यह है जो जातपात की बात करते है एक है तो सेफ है और जब जब हम बटे थे तब तब हम कटे थे ने मैजिक क डाला। ऐसी हालत कर दी इन लोगों की कि इनको समझ भी नहीं आया कि 2024 में ये जो चुनाव था इनका कैसे राजनेतिक काल बन गया। मैं अभी आपको 2004 से लेके 2024 तक के जितने भी आंकडे हैं जितनी सीट जिस पुलिटिकल पार्टी ने जीती हैं वो बताने वाली हूं। वो अपने मत की ताकत समझने लगे हैं उनको अपने भविश्य की अपने वर्तमान की चिंता है भूतकाल में जो उन्होंने देखा है उससे वह बहुत कुछ सीख चुके हैं। कॉंग्रेस पार्टी उदव ठाकरे जी की शिफसैना और शरत पवार जी की एंसीपी का जो हाल हुआ है वो आप ये नंबर सुन करके खुदी समझ चाएंगे। मैं BJP, INC यानि Indian National Congress, NCP और शिफसैना के नंबर साब को बता रही हूँ। कॉंग्रेस पार्टी ने 2004 में जीती थी 69 सीट्स, उसके बाद 2009 में इनों ने जीती थी 82 सीट्स, उसके बाद 2014 में इनों ने जीती 42 सीट्स, उसके बाद 2019 में इनों ने जीती 44 सीट्स और इस बार कॉंग्रेस पार्टी ने जीती है 2024 में मात्र 16 सीट्स, अब तक का इनका सबस सबसे घटिया बर्वाद नीचे आते जा रहे हैं ये उसके बाद मैं बात करूंगी NCP की जब NCP इखटे थी तब इन्हों ने 2019 तक कैसे जीता था और 2024 में क्या बदला वो भी मैं आपको बताऊंगी NCP ने 2004 में 71 सीट जीती, 2009 में इन्हों ने जीती 62 सीट, 2014 में इन्हों ने जीती 41 सीट, 2019 में इन्हों ने जीती 54 सीट और अब 2024 में स्प्लिट हो गया है तो अब मैं आपको बता दूं कि जो अजित पवाल ने इस बार जीते हैं 2024 में 41 सीट और NCP शरद पवाल ने मात्र 10 सीट जीती है, only 10 सीट, ये चाड़क्या माराज क्या हाल है, निपट गया चाड़क्या जी और अब बात की जाएगी शिव सैना की जब तलक वो इखटी थी तिल 2019 और वो जब भारतिय जनता पार्टी के साथ थे उनके घटक दल के तौर पर तब उन्होंने कैसे सीटें जीती है, शिव सैना ने 2004 में 62 सीट जीती, 2009 में इन्होंने 44 सीट जीती, 2014 में इन्होंने 63 सीट जीती, जब उदव ठाकरे जी ही मुखिया हुआ करते थे, शिव सैना एक होती थी लेकिन अब 2024 में स्प्लिट हो गई, एक ना शिंदे जी के पास एक शिव सैना का हिस्सा चला गया, एक उदव ठाकरे के पास रहे गया, तो अब जो रिजल्ट आया है, वो आया है, जो मिस् 57 seats जीती हैं और उदव ठाकरे जी की शिव सैना ने मात्र 20 seat जीती हैं, आप देखें क्या हालत हो गई है, 57 seat जीते हैं मिस्टर शिंदे और उदव ठाकरे 20 जीते हैं, ये इन लोगों की इस्तती आज हो गई है हिंदुस्तान, यानी की 100 बात की एक बात है कि जनता इनके जू प्रकालेण बस सत्ता हतियानी हैं, और इसलिए जनता ने इन लोगों का, यानी जो लोग उनको चलने के लिए तयार थे, उनका साथ देने को बिलकुल तयार नहीं थी, मूड में ही नहीं थी, और इसलिए बाहर का रास्ता दिखा दिया है, जनता को ये भी याद था कि 2019 में जो उन्होंने मैंडेट दिया था, वो भारतिय जनता पार्टी और शिव सहना का जो प्री पोल अलाइंस था, उसको दिया था, उनको अपनी सेवा करने के लिए उन्होंने जनादेश दिया था, लेकिन उस जनादेश को चल दिया इन लोगोंने, किस दे, उदर ठाकरे नंबर पर जो आये थे, वो सरकार बनाने के लिए चले गए, और जो फस्त आया था स्टूडेंट, 105 सीट ले करके, उसको इन्होंने बाहर का रास्ता दिखा दिया, यानि भारतिया जनता पार्टी को, तो वो भी इस बाल याद कर लिया, महराष्ट की जनता ने, और इनको बिलकुल लाइन पे लगा दिया है, इनको बता दिया कि तुम लोगों के ये चलावे, ये जोड तोड, ये घटिया राजनीती नहीं चलेगी, ये हमारा प्रदेश है, ये तुम्हारी बपौती नहीं है कि तुमने रुमाल डाल दिया, और उसके बाद हमने वही किया जो त इट का जवाब पत्थर से दिया है माराष्ट की जनता ने और इसके लिए मैं उनका बहुत-बहुत-बहुत साधुवाद देना चाहती है, और अब ये जो रिजल्ट है न, इसके कारण शिव सैना के अंदर तो मारकाट मचीवी है, सुरू उठकर के आ रहे हैं, उदव ठा ठाकरे साब के सामने कि वहिस सबसे पहले पनौति को बाहर करो, कौन है पनौति-स संजयराउत को बाहर करो, और बोल रहे हैं कि बाला साहब ठाकरे जी की जो विचार धारा हमने त्यागी है उस पर वापस लोटो ये कॉंग्रेस पार्टी के साथ जा करके जो सेकुलरिजम का कीड़ा काट करके आप सब लोगों ने अपनी बरवादी करवा दी हमारी पार्टी की बरवादी करवा दी इस कॉंग्रेस पार्टी को आप बाहर फ साब से कि यह बंटा धार बेड़ा गर्ग पार्टी का करने में संजे राउद का बहुत बड़ा हाथ है इनको तो आप एकदम रखता करो यह नहीं चलेगा और यह भी कह रहे हैं कि कॉंग्रेस के साथ रहने से ही हमारी यह बर्वादी हुई पता नहीं क्या गलत फैमी हो गई यह आप नेता बनगे ऐसा नहीं होता है पर खैर सौ बात की एक बात है कि शिवसेना के अंदर भी लड़ाई चल रही है और शिवसेना की कॉंग्रेस के साथ भी लड़ाई चल रही है और महाराष्टर की जनता ने इनको यह बता दिया है कि आपस में तुम्हें जो सुर्फ कमेंट के माधियम से मुझ तक पहुचाईएगा इस वीडियो के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद